चालू।
इधर तो कुछ दिख रहा नहीं स्क्रीन पे मुझे,
नहीं अभी आएगा ना, अभी चालू किया मैंने।
तो अभी स्टार्ट करूँ क्या मैं?
हाँ करो।
ठीक है। Hello guys, very good afternoon. दोस्तों, मेरा नाम Swapnil Patni और मुझे पूरी उम्मीद है कि पिछले छह से सात दिनों में जो आपने पढ़ा है टीम SPC के फैकल्टी से, आपको बहुत ही वो अच्छा लगा होगा, इस बात की पूरी मुझे गारंटी है। और आपने जो सेल्फी भेजकर और जो मैसेजेस भेजकर हमारे फैकल्टीज का जो हौसला बढ़ाया है, आप सभी छात्रों का मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करना चाहता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, एक टेक्नोलॉजी है जिसकी वजह से आज हम लोग की दूरियां चाहे कितने हजारों किलोमीटर की हो, फिर भी हम लोग ऐसा लगता है बहुत करीब है। आप लोगों ने जो कमेंट्स देकर और जो सेल्फीज भेजकर जो हमें अपना प्यार जताया है, उसके लिए मैं फिर से एक बार आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूं कि आपने इन फैकल्टीज को इतना प्यार दिया। मैं टीम SPC की ओर से और सारे फैकल्टी की ओर से आपको इस बात की गारंटी करना चाहता हूं, मैं आश्वासन देना चाहता हूं कि जिस तरीके का मजा आपको अब तक के लेक्चर्स में आया है, उससे ज्यादा मजा आपको आएगा, इस बात में मुझे कोई शक नहीं है। Because this faculties are teaching for CA Foundation since long. ये सारी फैकल्टीज बहुत सालों से पढ़ाती है and they are not teaching only for foundation but they are teaching for CA Intermediate as well as final. तो काफी एक्सपीरियंस फैकल्टीज आपको पढ़ाती है और मेरा गाइडेंस और मेरा संपर्क, मेरा कम्युनिकेशन सारे फैकल्टीज से हमेशा बना रहता है और मैं हमेशा इस बात के लिए हमेशा सबको एनकरेज करता हूं कि सारे फैकल्टीज ने बहुत अच्छा पढ़ाना चाहिए। अब देखो, लॉकडाउन की वजह से जो कुछ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे कि आपने देखा होगा दो तीन दिन से कभी हर्षद सर के, कभी अंकिता मैम के लेक्चर्स में प्रॉब्लम आ रही है। वो प्रॉब्लम कोई इंटेंशनली नहीं है, हम चाहकर भी कुछ रिसोर्सेस और कुछ इक्विपमेंट तुरंत अवेलेबल नहीं करा सकते, चाहे वो औरंगाबाद हो चाहे पुणे हो, दोनों के दोनों जो शहर है वो रेड जोन में है और यहाँ की जो तादाद है कोरोना की वो इतनी ज्यादा हो चुकी है कि यहाँ का मार्केट भी पूरी तरह से ठप हो चुका है। सो, दोस्तों, आपने जो सहकार्य किया है, जो जो हमें कोऑपरेट किया है बाय वॉचिंग प्रीमियर लेक्चर, हम उसके लिए भी आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। ये देखो, ये ये जो जिस तरह का माहौल अभी इस समय बना है, चाहकर भी हम लोग कुछ चीजें बाजार से खरीद कर और इंटरनेट हाई स्पीड का नहीं लगा सकते। जैसे अगर मैं आपको कहूं कि इंटरनेट की स्पीड की बात है, आज यहाँ पे internet speed although it is an essential item, पर आज हम लोग बोलते हैं तो कम से कम चार से पांच दिन वो इंस्टॉल होने लगते हैं, because हालात कुछ ज्यादा ही खराब हो चुके हैं। तो I hope आप सभी लोग इस बात से बिल्कुल न्यूज के द्वारा, अखबारों के द्वारा समझ ही रहे होंगे कि पूना में माहौल कितना ज्यादा खराब हो चुका है। तो दोस्तों आप सभी लोग को हम लोग ये कोशिश करेंगे कि आने वाले समय में आपको कोई भी लेक्चर में प्रॉब्लम ना आए। कभी हो सकता है ऐसे कि किसी वजह से टेक्निकल प्रॉब्लम आई तो आपको लेक्चर जरूर दिखाया जाएगा, पर वो आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि वो प्रीमियर दिखाया मतलब आउटडेटेड लेक्चर है, ऐसा आपके मन में कोई फीलिंग नहीं आना चाहिए। मैं आपको कह देना चाहता हूं कि whatever the lecture which is shown on premiere also, वो अभी इस प्रीवियस बैच के ही रिकॉर्डिंग होते हैं। Those lectures are not outdated. पर वो लाइव जब पढ़ाते तो मैं भी समझता हूं कि आपको बहुत मजा आता है, यहां तक कि हमारी फैकल्टीज को और हमें भी बड़ा बुरा लगता है जब हम लोग लाइव नहीं ले पाते। But we will make sure, will will try to make it happen कि हम लोग हमेशा आपके लिए आपके सामने लाइव ही आ रहे हैं। वैसे आप सभी जानते हो हमारे स्कीम के मुताबिक पहले 15 डेज जो है हम लोग वो आपको यूट्यूब द्वारा पढ़ाने वाले हैं, और उसके बाद में जो लोग सब्सक्राइबर है जिन्होंने रजिस्टर किया हुआ है उनको एक एप्लीकेशन द्वारा ही सारे लेक्चर दिए जाएंगे। So those who have not yet register और जिनको श्योर हो चुका है कि अपने को यहीं पे क्लास करना है, जिन स्टूडेंट्स को ये गारंटी हो चुकी है कि नहीं SPC के फैकल्टी वाकई में बहुत अच्छा पढ़ा रही है, तो I think it's time to get yourself register, ताकि आपको 16 से ये जो क्लासेस है आप अपने एक आपको मोबाइल के ऊपर एक एप्लीकेशन आएगा जिसमें आपको आईडी पासवर्ड आएगा और जिसके द्वारा आपको देखने के चांस मिलेगा। सो गाइस, आपको एक और ऑप्शन हमने I think Raj sir ने मॉर्निंग वाले लेक्चर में भी आपको ये इस बात की पूरी जानकारी दी है कि डिजिटल नोट्स और हार्ड कॉपी का क्या चक्कर है। तो आप जैसे आप जानते हो कि हार्ड कॉपी हम लोग चाहकर भी सेंड नहीं कर पाते हैं। ऑल्दो लॉकडाउन फोर में कुरियर की फैसिलिटीज को छोड़ दिया गया है, मतलब उसको आ, आ, मतलब एनकरेज किया गया है कुरियर पर। कुछ आ, कुछ जगह है आज भी वहां पे कुरियर नहीं चल पा रहा है, जैसे कि पूना है और जितने भी रेड रेड जोन वाले, जैसे दिल्ली है, जैसे जयपुर है, इंदौर है, जैसे कि औरंगाबाद है, जैसे कि बहुत सारी जो बड़ी सिटीज है जहां पे कोरोना का बहुत ही इफेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों वहां की कुरियर सर्विसेज अभी भी ढंग से चालू नहीं हुई है और हम लोग चाहकर भी अपने बुक्स आप तक नहीं पहुंचा सकते, तो हम उसके लिए खेद है। पर ये दोस्तों it is the situation is beyond our control, it is not in my hand. दोस्तों आप सभी लोग एक समझना चाहिए कि जब तक ये लॉकडाउन चलता रहेगा, जब तक कुरियर सर्विसेज जो पहले से स्मूथ नहीं चलती, आपको डिजिटल नोट्स द्वारा ही काम चलाना होगा। और डिजिटल नोट्स बल्कि वही होता है जो हम लोग आपको स्क्रीन पर दिखाते हैं, जैसे कि लॉ मैम जब पढ़ाती है उनके स्क्रीन पर जो नोट्स दिखाई देती है वही नोट्स आपको दी जाती है और वही नोट्स से आप लोग पढ़ते हैं। पर इतना ही फर्क होता है डिजिटल नोट्स में, आप उसकी प्रिंट नहीं करवा सकते हो। ये आप कहेंगे सर हम उसकी प्रिंट क्यों नहीं करा सकते? बेटा एकदम लॉजिकल चीज है, अगर उसकी प्रिंटिंग करवा दी तो फिर वो लेक्चर, वो हमारी प्रिंट्स पूरी लीक हो जाएगी और फिर वो ऐसी जनहित में सब जगह पे स्प्रेड हो जाएगी। तो एक कुछ दिनों की बात है, जब तक हमारा लॉकडाउन नहीं खुल जाता, जब तक ठीक से कुरियर सर्विसेज नहीं चालू होती है, आपको ये जो किताबें जो है इसी तरह से पढ़ना होगी। और आपको मैं एक ये कह देना चाहता हूं कि जो अभी आपने सुना होगा, राज सर ने भी आपको बताया होगा, 12,500 में हम लोग जो चार्ज कर रहे हैं उसमें डिजिटल नोट्स है, और आप अभी डिजिटल नोट्स ले लीजिएगा। जब बाद में आपको आपको लगता है फ्यूचर में कि नहीं you need hard copy, so you can buy those hard copies. Hard copy मतलब जो बुक्स है आप you can buy it from Swapnil Patni dot com. और आपको जैसे ही वो लॉकडाउन खुल जाएगा आपको बुक्स बस देखो आने जाने में it will not take more than, मतलब अगर मान लीजिए मैं पूना से आपको बुक्स भेजता हूं, it will not take more than seven working days, सात दिनों के अंदर अंदर ये किताबें आपके घर पे पहुंच जाती है। बस लॉकडाउन खुलने की देरी है, जैसे लॉकडाउन खुलेगा और आप अपनी वेबसाइट से, हमारी वेबसाइट से आप वो बुक्स बाय कर सकते हो और आपके घर पे वो पहुंच जाएगी आराम से। पर कुछ दिन हमें ऐसे ही पढ़ना होगा और I think इतना कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है उसको लेकर। हाँ, और एक बात कहना चाहूंगा, कुछ लोग ऐसे भी है कि सर ये जो पेनड्राइव की जो क्लासेस है उसमें और लाइव में क्या फर्क होता है। पेनड्राइव की क्लासेस भी इसी तरह से रिकॉर्डेड ही होती है, और जैसे लाइव में हम लोग आपस में रियल टाइम कम्युनिकेशन कर रहे हैं, मैं बोल रहा हूं आपको कुछ सेकंड्स में सुनाई देता है। पेनड्राइव के लेक्चर्स ऐसे नहीं होते, हमारी जब क्लासेस चल रही थी हमने उसको रिकॉर्ड किया था, वो रिकॉर्डिंग बहुत पुरानी नहीं है, लेटेस्ट होती है, उसमें वो भी अपडेटेड रिकॉर्डिंग होती है, उसमें सारे लेक्चर्स वही होते हैं। पर अब जिसका उसका नजरिए का सवाल है कि किसको लाइव देखना है और किसको पेनड्राइव, ऐसी कोई बात नहीं है। आपको अगर पेनड्राइव लगता है तो you can buy pen drive from Swapnil Patni dot com. पर कुछ ऐसे भी लोग हैं जो ये कहते हैं कि सर हम लोग अगर कहना चाहेंगे कि पेनड्राइव भी ले ले और लाइव भी ले ले तो ये तो सोने से सुहागा बात है। इसमें एक अच्छी बात क्या होती है कि आपको अभी रियल टाइम भी देखने मिल रहा है, और आपको अगर मान लो ये लेक्चर को फिर से एक बार दोबारा रिपीट करना है, आपको कभी भी और देखना है, तो आप पेनड्राइव से वो लेक्चर कभी भी देख सकते हो। पर अगर मान लीजिए आप ये जो लाइव बैच कर रहे हो, इस समय आप लाइव कर रहे हो, ये लेक्चर भले ही हमने 15 जो लेक्चर है वो हमने जिसको यूट्यूब पे अपलोड किया हुआ है, पर वो जो 16 लेक्चर्स की बात के जो लेक्चर्स आपको दिखने वाले हैं वो सिर्फ एक दिन के लिए ही वहां पे अपलोडेड होंगे। उसके बाद में अगर आपको देखने का अगर इच्छा होती कि मुझे उसको वापस देखना है, you will not be able to watch those lectures. और एक्चुअल में जरूरत पड़ती भी नहीं, कोई लेक्चर दोबारा क्यों देखेगा। पर अगर कुछ लोग होते हैं नहीं सर मुझे वो लेक्चर का अगर वो कॉन्सेप्ट फिर से एक बार दोबारा देखना है तो फिर मैं क्या करूंगा, तो फिर ऐसे लोगों के लिए हमने खास एक फैसिलिटी आपके लिए उपलब्ध की है जिसमें आपको पेनड्राइव भी मिलती है, जिसमें आपको लाइव लेक्चर्स भी देखने मिलता है। वैसे दोनों की प्राइसेस अगर देखते हैं तो 17 और 12,000 वो तो वो तो 29,000 हो जाती है, पर हमने आपके लिए उसके लिए एक डिस्काउंटेड प्राइस दिया हुआ है, उसको भी आप लिंक में देख सकते हैं। ये सारी बातें बताने का आज मेरे लिए यही कारण था। अगर मैं डे वन को आपको ये सारी बातें बता देता तो उसका कोई फायदा ही नहीं था, because अगर आपको यही पता नहीं फैकल्टी से पढ़ना भी है क्या नहीं है, फैकल्टी अच्छा पढ़ाती भी है या नहीं पढ़ाती है, तो फिर मैं आपको जबरदस्ती बोल रहा हूं बाय करो बाय करो। Now you know it's been 7 days, now you know all the faculties are really teaching awesome. और जो फीस भी जो चार्ज की वो इतनी लो कॉस्ट चार्ज की, मैं आपको बता रहा हूं, the people are charging you know so high, but आप देख रहे हो 12,000, 15,000, 17,000, it is very low price. और आपको जिस क्वालिटी का पढ़ाया जाना है it is just awesome. So you don't have to be worried about anything. अगर आपके मम्मी पापा आपको अगर लगता होगा कि क्या uh, सच में ये लेक्चर्स ऑथेंटिक होंगे या नहीं होंगे, तो ये जो मैं अभी कह रहा हूं it is going to be uploaded on YouTube. आप मेरा ये जो रिकॉर्डिंग है अभी आप अपने मम्मी और पापा को बता सकते हो और ये बात का उनको गारंटी कर सकते हो कि उनके साथ में और आपके बच्चों के साथ में, आपके साथ में बिल्कुल भी गलत कुछ होने वाला नहीं है। You have to be rest assured about it, ठीक है ना। सो, ये सारी कैसे बाय करना, क्या बाय करना, उसकी लिंक आपको दी है, वो लिंक पे क्लिक करने का, जाके आपके डेबिट कार्ड से या यूपीआई से आपको पेमेंट करना है और उसके बाद में you will be getting one ID password, और जिसकी वजह से आप सिक्सटींथ डे से ये लेक्चर सारे लाइव ले सकते हो। अगर आपको लगता है कि सर मुझे लाइव पढ़ना ही नहीं, मुझे पेन ड्राइव लेना है, तो उसकी अलग से लिंक दी है, आप क्लिक करो और वो क्लिक करने पर आपको फिर से दोबारा, और हम लोग क्या करें, वो क्लिक करने पर आप पेमेंट करोगे और पेमेंट करने के बाद में आपको क्या होगा, फिर आपको ऐसा रोजाना इस तरीके से आके पढ़ने की जरूरत नहीं, फिर वो जो लेक्चर्स आपको मिलेंगे वो छह महीने के लिए मिल जाएंगे, तो फिर आप उसको जब चाहे तब देख सकते हो। तो मर्जी अपनी अपनी है। देखो पेन ड्राइव का जो आपको पेन ड्राइव वाला जो फॉर्मेट मैं बोल रहा हूं उसका एक फायदा है कि आप उसको जब चाहे तब देख सकते हो। लाइव का ये चीज है कि आपको इसी समय पे आके रोज देखना होगा। तो आप कहेंगे सर ये तो लेक्चर यूट्यूब पे तो कभी भी दिखते हैं, पर ये तो सिर्फ 15 लेक्चर की बात है जो यूट्यूब पर दिखाई देंगे, पर 16 लेक्चर के बाद में ये लेक्चर्स तो यूट्यूब पे होंगे ही नहीं, वो तो आपको उसी समय पे आके देखना होंगे या बहुत से बहुत आपको 24 घंटों के अंदर देखना होंगे। ये बात तो आपको समझ में आ रही होगी। तो ये सारी बातें बताने के लिए मैं आपके सामने आज हूं यहाँ पे। अगर कोई भी आपको किसी चीज की प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे नंबर पर हमको व्हाट्सएप कर सकते हो। I would like to share WhatsApp number. अब इस व्हाट्सएप नंबर पर आप आ, हमें व्हाट्सएप कर सकते हो। ये व्हाट्सएप नंबर आप प्लीज नोट डाउन करिए in case you want to buy और you are finding some problem, please SMS और WhatsApp me on this number. The number is eight double six nine double six one two three four. या one second I repeat, eight double six nine double six one two three four. अब ये बातें हुई एडमिशन से ओरिएंटेड, पर मैं आपको सभी को कहना चाहूंगा, आप सभी को मैं एक बार शाबाश की इस बात की देना चाहूंगा कि इतना अभी तक तो आप कुछ लोगों के ट्वेल्थ की रिजल्ट भी नहीं आए, फिर भी आपने आपके अंदर वो एक मैच्योरिटी के मुझे जिंदगी में बहुत आगे जाना है, और कुछ लोगों का एग्जामिनेशन भी नहीं हुआ है ट्वेल्थ का, और फिर भी you are so matured enough and you are watching this lectures, और जिस तरह का सिंसेरिटी आपका दिख रहा है ये काबिल तारीफ है दोस्तों। ऐसे ही लोग जीवन में बहुत आगे जाते हैं। You must have seen lot of people there, those who are not even attending lectures, जिनको तो ये भी पता नहीं जीवन में करना क्या है। एक वो लोग ही जिनको कुछ पता नहीं है, और एक आप जैसे लोग हो जिन्होंने निर्धार कर लिया, निश्चय कर लिया है, अपने मन को मना लिया कि हमें रोज ही पढ़ना है, और कुछ लोग तो ऐसे भी रोज रेगुलरली और रिविजन भी कर रहे हैं, उसके भी वीडियोस हमारे पास में आ रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। जितने भी लोग यहाँ पे ये लेक्चर्स देख रहे हैं, आप अपने आप को आज से कहना कि you should feel really proud about yourself कि इतने कम उम्र में इस इस at the age of you know जिस जिस उम्र में लोग मस्ती कर रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं, नेटफ्लिक्स देख रहे हैं, टिंडर एप्लीकेशंस पे है और न जाने कौन से कौन से एप्लीकेशंस पे अपना टाइम पास कर रहे हैं, और आप जैसे लोग यूट्यूब पे लेक्चर्स देख रहे हैं, इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है। I am really really proud of you guys और उम्मीद है कि हम लोग इस पूरे मुकाम के, भले ही ये मुश्किल मुकाम है, पर we will try to make it very simple. आप लोग को पढ़ाई वाइज कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कुछ लोग मुझे ये भी मैसेज करते हैं कि सर हमने सीए करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, सीए वाकई में डिफिकल्ट है। आप सभी को मैं कह देना चाहता हूं, मैं खुद Swapnil Patni, मैंने जीवन में कभी सोचा नहीं था कि मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट बनूंगा और मैं ऐसे ही पूना में आया था। That time I never thought, मेरे दोस्त लोग सीए कर रहे थे और मैंने सीए में यूं ही पार्टिसिपेट कर लिया। बाद में मेरा इंटरेस्ट बहुत बढ़ा and I am a chartered accountant. So दोस्तों, ऐसा सीए बनने के लिए आपका बहुत बैकग्राउंड जो एजुकेशनल बहुत तूफान होना जरूरी नहीं है और आपका इंग्लिश मीडियम से पढ़ना जरूरी नहीं है। आप although you are from Marathi medium और you are from any vernacular medium और आप किसी भी लैंग्वेज से पढ़े हो, इसका कोई संबंध नहीं। अल्टीमेटली आपका हार्डवर्क बहुत मैटर करता है। Having talent is not only important, आपको इस टैलेंट के साथ में हार्डवर्क करने की आदत हो जाना चाहिए। एक सिंसेरिटी आप में होना चाहिए कि रोज मुझे चार घंटे पढ़ना है। इतना अगर आप पढ़ रहे हो तो इसका मतलब दोस्तों आपका पास होना निश्चित है। तो इस कोर्स को अगर मैं तो ये कहता हूं कि मेरे जैसा व्यक्ति अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट बना है तो इस दुनिया का हर कोई छात्र चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने योग्य है। तो आपको इस बात की चिंता छोड़ना, और एज लॉन्ग एज पढ़ाई is concern, आपको हर कोई कॉन्सेप्ट इतना डिटेल्ड में हर कोई टीचर पढ़ाएगा, इसमें आपको कभी ऐसा नहीं लगेगा कि कोई भी मौका पे, चाहे वो फाउंडेशन हो, चाहे इंटरमीडिएट, चाहे फाइनल हो, आपको कभी ये लगेगा ही नहीं कि कोई मान लीजिए ये बहुत ही डिफिकल्ट कोर्स है। हाँ, इतनी बात है, कभी लेक्चर देखना, कभी नहीं देखना, कभी बंक कर देना, कभी होमवर्क ना करना, ये अगर इस तरह की फितरत अगर आपकी है तो उस केस में अगर आप फेल हो जाते हैं तो उसके जिम्मेदार आप हैं, हम नहीं रहेंगे। हाँ, हम आपको गारंटी करते हैं आप पास हो जाएंगे, you will get pass, there is no doubt about it, you will pass sure shot, but you have to be very punctual, you have to be very sincere. आपको जब आप लेक्चर कर रहे हो, मान लीजिए अंकिता मैम पढ़ा रही, राज सर पढ़ा रहे, हर्षद सर पढ़ा रहे, आपको जब आप पढ़ रहे हो तो you have to be very sincere. आपको अंडरलाइन कर रहे हो, आप हाईलाइट कर रहे हो, या फिर मान लीजिए आपका ध्यान है, आपने उसके नोटबुक में लिख के रखा है, सारी चीज जो फैकल्टी कह रही है आप एक एक चीज लिख रहे हो अच्छे से। कभी आपने कुछ एक नोटबुक पे लिख दिया, कभी कुछ और नोटबुक पे लिख दिया, कभी कोई पेन से, कभी कुछ, इस तरह की लापरवाही होगी तो फिर फिर कुछ नहीं हो सकता। You have to be sincere. ऐसा लिखना है, आपकी किताब, आपकी बुक, आपकी नोटबुक ऐसी होना चाहिए कि दुल्हन की तरह सजना चाहिए, कि लोगों ने देखना चाहिए कि वाह क्या बुक लिखी है। मतलब वो एक उस बुक के ऊपर आपका एक इंडेक्स आना चाहिए, उसके ऊपर आपकी कौन से पेज पे आपने क्या लिखा उसका एक इंडेक्स बनना चाहिए, एक सिंसेरिटी आना चाहिए। I think इतनी सिंसेरिटी आपने ट्वेल्थ के समय अपने आप में लाई होगी, उससे ज्यादा भी सिंसेरिटी आपको एक स्मार्ट टेस्ट आना चाहिए। आपको फील होना चाहिए कि वाह मेरी बुक क्या देखने योग्य बनी है। कोई भी आपके बुक को देखे, नोटबुक को देखे, लगना चाहिए वाह क्या बुक बनाई है। ताकि एक बार जब क्लास हो जाती है उसके बाद में जब आप रिवीजन करते हो तो यही नोटबुक्स और यही किताबें आपके लिए रिवीजन के लिए बहुत काम में आती है। तो इसीलिए मेरा आपसे ये भी कहना है कि क्लास में जब बैठते हो आपका कॉन्सेंट्रेशन होना चाहिए कि ये नहीं कि आपका मोबाइल पे कुछ और चल रहा है, आपका कुछ और व्हाट्सएप चल रहा है, आपके दूसरे एप्लीकेशन चल रहे हैं और उसमें आप पूरी तरह से इन्वॉल्व हो जाते हो। So I would request everybody, when you watching this lecture you have to be patient enough, you have to be focused, you have to concentrate. आपको उसमें ध्यान होना चाहिए। एक बार लेक्चर होने के बाद में आपको जो करना है कर सके, पर लेक्चर के बीच में 10 बार Instagram चेक कर रहे हो, आप दूसरे ऐप चेक कर रहे हो, this is not expected. और फिर अगर आप ये सब करना ही है और आपसे अगर हार्डवर्क होना ही नहीं है तो फिर इस कोर्स में आने की जरूरत ही नहीं। फिर unnecessary do not waste your time, do not waste your पैसा। आपके माँ बाप ने बहुत मेहनत से पैसा कमाया होता है, उसको खर्च करने की आपको बिल्कुल जरूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि नहीं मैं इतना सिंसियर नहीं हूं, मुझसे बैठा नहीं जाएगा, मेरे हमारे जो 4-5 घंटे के लेक्चर होते हैं उसके बाद में 1-2 घंटा पढ़ाई करना आपका एक आपका कर्म है, आपका कर्तव्य है, आपका ड्यूटी कि after you finish first, after you finish your lectures, कभी भी दिन में 2 से 3 घंटे whatever teachers has taught you, right, you have to revise that, you have to revise each and everything which is taught. तो आपको जो जो चीजें पढ़ाई गई है उसको रिवीजन करना बहुत जरूरी है यार। मतलब आप, आप ऐसे कैसे समझ लेते हो कि आज मैंने पढ़ लिया और जीवन में वो हमेशा के लिए याद होगा? It is not like that दोस्तों। हमारी मेमोरी का जो ड्यूरेशन है ना, ये जो मेमोरी का जो टेन्योर है वो बहुत छोटा सा है। हम कोई भी चीज जब पढ़ते हैं तो उसकी आदत है कि उसको भूलने की आदत होती है, तो वो भूलना नहीं चाहिए। इसलिए हमारे पास सबसे बड़ा एक उपाय होता है, we have to keep revising. कोई भी चीज जब पढ़ते हो उसको रिवाइज करो, पढ़ा रिवाइज करो, पढ़ा रिवाइज करो, ताकि एग्जाम के दिन तक वो चीजें हमारे दिमाग में रिटर्न रहे और हम एग्जामिनेशन में पास हो जाएंगे। दोस्तों CA Foundation पास होना कोई रॉकेट साइंस नहीं, बहुत डिफिकल्ट बात नहीं है। सिर्फ क्लास में कंसंट्रेशन से देखना है और रोजाना 3-4 घंटे आपको पढ़ाना है, पढ़ना है साथ साथ में। सो दोस्तों आपके पास में इतना लंबा समय है, दुनिया की कोई ताकत आपको आ, आ, पास होने से नहीं रोक सकती। दोस्तों I am giving you this guarantee, but आपको कमिटमेंट और आपको चीटिंग नहीं करना है। आपको do not cheat yourself. आपको खुद को समझता है कि आपने किस दिन पढ़ाई की और किस दिन नहीं की है। सो I think ये सारी बातें हैं, आपको अच्छे से पढ़ना है। SPC आपके, अ, कोई भी काम के लिए आपके साथ में है। In case you are finding any problem regarding books और regarding anything, you please WhatsApp on this number. I have already share eight double six nine double six one two three four. So I think everything is okay. और, अ, उम्मीद है कि कल से हमारे अकाउंट्स के भी लेक्चर्स चालू हो जाएंगे और हम लोग पूरा वादा है आपके साथ में कि फर्स्ट 15 लेक्चर्स हम लोग यूट्यूब पे डाल रहे हैं। और यूट्यूब पे डालने का यही वजह थी कि there were lot of people they, they do not know कि हम लोग को ये ऑनलाइन समझेगा या नहीं समझेगा, SPC की फैकल्टी अच्छी पढ़ाएगी या नहीं पढ़ाएगी। I think 15 days are enough to understand कि आपको ऑनलाइन समझ में आता है कि नहीं समझ में आता है, SPC की फैकल्टी आपको अच्छा पढ़ाती है कि नहीं पढ़ाती है। हमें तो कोई संकोच, हमें तो कोई डाउट नहीं कि हम कैसा पढ़ाते हैं, but it's about you that देखो आपको भी एडमिशन लेना है, it is about your career, तो you have to make sure that कि नहीं ये फैकल्टीज वो फैकल्टी जिनसे मैं पढ़ना चाहता हूं और मुझे लगता है कि उस पर आपको डाउट नहीं होगा। But you know 15 days I am giving you this you know commitment, 15 days तक तो सारे लेक्चर्स आपको यूट्यूब पे आएंगे ही आएंगे। You have got all the flexibility. You can watch those lecture, then, then you can choose about it. Okay, thank you so much guys. और, uh, इतना सब कुछ आपने मुझे सुना, बहुत बहुत शुक्रिया। It, it's been long. Uh, मुझे आपसे बात करना थी, पर मेरे को थोड़ा सा ऐसा था कि एक बार 6-7 लेक्चर जब हो जाए तो मेरे पास भी बात करने के लिए बहुत सारी चीजें आपके लिए पास में होगी। Thank you so much for watching this video guys, thank you so much. अब मैं इस शो पे बुलाना चाहूँगा अंकिता मैम को। Ankita ma'am please come here on the stage. एक बार जोरदार ताली guys, ladies and gentleman please big hands for one and only Ankita ma'am, please come here. क्या बात है, अंकिता मैम को, अ, जो आपने सराहा, जो प्यार दिया, उसके लिए भी मैं भी शुक्रगुजार हूं। अंकिता मैम, अ, बहुत अच्छा पढ़ाती है। You must have seen, she is just amazing. The way she teaches, the way she is taking hard work, I think you must have seen. You, uh, the, जो आपने प्यार दिया उस सभी के लिए, अ, बहुत अच्छा लगता है देखते हुए। Ankita ma'am please come here. Thank you so much guys, I will see you later, take care, bye bye guys. Ma'am please आइए।
सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग सब? आई होप आप लोगों का संडे एकदम मस्त गया होगा। आज हम लोग कंटिन्यू करने जा रहे हैं हमारे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की, बट उसके पहले पिछले छह दिनों में जो कुछ भी हमने किया है उसे हम लोग एक बार रिवाइज करेंगे और फिर हम लोग बढ़ेंगे आगे। Okay, so everyone has to be involved in the revision process. याद रखना, this revision is for you, it is not for me. जहाँ कहीं पे भी आप लोग हो, चाहे आप दिल्ली में हो, मुंबई में हो, इंदौर में हो, कहीं से भी आप मेरे लेक्चर्स क्यों ना देख रहे हो, आप इसे प्लीज ऐसे बिलीव करना जैसे कि मैं आपकी लाइव क्लासेस ले रही हूँ और मेरे साथ रिवीजन में इन्वॉल्व रहना। सबसे पहली बात तो आप लोगों को मुझे बोलना है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 किस दिन पे एनफोर्स हुई थी, कौन सा है वो दिन जिस दिन ये एक्ट आया था? तो देखो, this act came into enforcement on the first of September 1872। Contract इस शब्द का क्या मतलब होता है? Any agreement enforceable by law means a contract. Any agreement enforceable by law means a contract. Any agreement enforceable by law means a contract. तो अग्रीमेंट इस शब्द का क्या मतलब होता है? अग्रीमेंट इस शब्द का मतलब होता है offer plus acceptance means an agreement. तो सवाल ये उठता है, अग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट क्या ये दोनों शब्द सेम है या अलग-अलग है? तो देखो, ये चीज मैंने आपको पहले ही कही थी, अग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट में there is a thin line of difference. Agreement जो है is a broader term, whereas contract ये जो शब्द है इज अ नैरोअर टर्म, क्योंकि देखो हो सकता है आपका अग्रीमेंट जो है अग्रीमेंट ही रह जाए और वो कॉन्ट्रैक्ट ना बने। जैसे कि अगर सोशल अग्रीमेंट है, याद कीजिए कटरीना जी और सलमान जी को सोशल अग्रीमेंट, उनकी अग्रीमेंट अग्रीमेंट ही रह गई, उनकी अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनी। साथ ही साथ आपने देखा था डोमेस्टिक अग्रीमेंट अग्रीमेंट ही रह जाती है, वो कभी कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनती है, क्योंकि वहाँ पे legal intention to create a relationship कभी नहीं होता। याद कीजिए विराट और अनुष्का का एग्जाम्पल।
बट देखो, अगर आपके अग्रीमेंट में लीगल एनफोर्सेबिलिटी है तब उस केस में आपका अग्रीमेंट जो है वो टर्न हो जाता है into a contract. Yes और no guys? Yes. Next point देखो, every contract has an agreement, but every agreement may not become a contract. साथ ही साथ हमने शुरू किया था the essential elements of a valid contract. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए कम से कम कितने लोग लगते, लगते हैं? कम से कम कितने लोग लगते हैं? दो पार्टीज, दो कम से कम लगते हैं, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। So you can have innumerable number of peoples to enter into a contract, but minimum you require two persons in order to enter into a valid contract. These two persons can either be natural persons, artificial persons, or a combination of both natural as well as an artificial person. जब कभी भी पार्टीज एक दूसरे के साथ कॉन्ट्रैक्ट एंटर करते हैं, these parties to create a legal relationship. No enforceability, no contract, no enforceability, no contract. कुछ कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स ऐसे होते हैं जिनमें कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज का होना बहुत ज्यादा जरूर, जरूरी होता है। जब तक ये फॉर्मेलिटीज नहीं होती है तब तक ये कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्सेबल नहीं होते हैं। जैसे कि से for example a contract of life insurance, life insurance का कॉन्ट्रैक्ट राइटिंग में होना कंपलसरी है। अगर ये कॉन्ट्रैक्ट राइटिंग में नहीं है तो ये कॉन्ट्रैक्ट को आप एनफोर्स नहीं कर सकते। दूसरा एग्जाम्पल जो मैंने आपको दिया था वो था sale and purchase of an immovable property. तो सपोज इस घर को मैं बेचना चाहती हूँ, ये घर के सेल के कॉन्ट्रैक्ट को राइटिंग में होना जरूरी है। राइटिंग क्या? It should be stamped, it should be registered, it should be signed, तभी उस केस में ये कॉन्ट्रैक्ट जो रहेगा वो वैलिड रहेगा। तो ऐसे कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स ऐसे होते हैं जिनमें टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स का होना जरूरी होता है। जब तक ये टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स कंप्लीट नहीं होती है तब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्सेबल नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट नंबर नंबर फोर में पेज नंबर फोर पे हूं, सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए there should be a certainty of meaning. The agreement must be certain, it shall not be vague, it should be clear, it should not be vague. अगर टर्म्स वेग है तो आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होता है। और पॉइंट फाइव कहता है जो भी टर्म्स आपने अग्रीमेंट के रखे, these terms shall be capable of being performed. An agreement to do an impossible act cannot turn into a contract. It will remain as an agreement. It cannot turn into a contract. तो ये जो पांच पॉइंट्स थे, ये सारे पांच पॉइंट्स जो थे वो जनरल पॉइंट्स थे। अपार्ट फ्रॉम that हमने शुरुआत की थी लास्ट सेशन में ही, हमने शुरुआत की थी सेक्शन नंबर टेन की।
Section number 10, very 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 important section of this particular act. ये एक्ट का सेक्शन नंबर 10 कहता about the various essential elements of a valid contract. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए सबसे पहली चीज तो होना चाहिए a proper offer and an acceptance. So agreement is nothing but it is an outcome of offer and acceptance. जब तक अग्रीमेंट नहीं है तब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट बन ही नहीं सकता। कॉन्ट्रैक्ट इस शब्द की डेफिनेशन ही देख लो ना आप, an agreement, agreement, agreement enforceable by law, no agreement no contract. तो सेक्शन 10 का पहला पॉइंट कहता है कोई भी कॉन्ट्रैक्ट बनने के लिए होना चाहिए एक अग्रीमेंट। अग्रीमेंट यानी कि there should be a proper offer and a proper acceptance. Point number 2, very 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 important, free consent का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अब देखो, पहली बात तो कंसेंट होना जरूरी है, साथ ही साथ आपका जो कंसेंट है वो फ्री होना जरूरी है। तो पहली बात तो कंसेंट कब माना जाएगा कि किसी का मिला है? When two parties are thinking about the same thing in the same sense at the same time, माना जाएगा पार्टीज में कंसेंट है। They are thinking about the same thing in the same sense at the same time, तब माना जाएगा कि आपका कंसेंट फ्री है। याद कीजिए दीपिका जी को, क्या तुम्हें याद है? हाँ या ना? तो दीपिका जी के एग्जाम्पल में मैंने आपको एक शब्द का मतलब समझाया था, consensus ad idem. Consensus ad idem, it means the contracting parties should think about the same thing in the same sense at the same time. Consent तो होना जरूरी है, प्लस साथ ही साथ आपका कंसेंट जो है वो फ्री भी होना जरूरी है। फ्री कंसेंट मतलब क्या? It shall not be caused by coercion, undue influence, fraud and misrepresentation. आपका कंसेंट फ्री कब होता है? आपका कंसेंट फ्री तब होता है when it is not caused by, when it is not caused by coercion, undue influence, fraud, misrepresentation and mistake. इन्हीं पांच शब्दों के बारे में हमने लास्ट सेशन में पढ़ा था। सबसे पहला शब्द जो है वो है कोअर्शन। याद कीजिए नाना पाटेकर जी को। तो कोअर्शन का मतलब होता है फिजिकल प्रेशर। यहां पे आरके ने हां तो कह दिया था, बट जो चीज के लिए ये 20 लाख रुपए का लोन के लिए जो उसने हाँ कहा है, ये हाँ उसने तन मन धन से नहीं कहा है, मजबूरी में आके कि कहीं नाना पाटेकर मेरी जान ना ले ले, उस मजबूरी में आके उन्होंने हाँ कह दिया। कंसेंट तो दिया है बट उनका कंसेंट फ्री नहीं है। This consent has been caused by coercion, it has been caused by coercion. First point coercion, जहां पे इन्वॉल्व्ड है फिजिकल प्रेशर।
सेकेंड पॉइंट जो है that is undue influence. Undue influence में हुआ है आपका मॉरल प्रेशर, मेंटल प्रेशर। याद कीजिए बूढ़े पिताजी एंड द यंगेस्ट सन, यहाँ पे पिताजी के weak condition, physical and mental weak condition का गैर फायदा उठाते हुए बेटे ने मजबूर किया है अपने पिताजी को कॉन्ट्रैक्ट एंटर करने के लिए। यहाँ पे पिताजी ने हाँ तो कह दिया है, बट मजबूरी में आके हाँ कहा है, उन्होंने कंसेंट तो दिया है बट उन्होंने मन से इस चीज के लिए मंजूरी नहीं दी है, मतलब उनका कंसेंट फ्री नहीं है। It is been caused by undue influence of his youngest son. उसी अनड्यू इन्फ्लुएंस में मैंने आपको अनेक एग्जाम्पल दिए थे, जैसे कि teacher and student, doctor and patient, फिर लॉयर एंड क्लाइंट। तो some sort of relationship is, uh, existing between the contracting parties. और एक पार्टी होती है जो इन्फ्लुएंसिंग पोजीशन में है, जो अपनी पोजीशन का गलत फायदा उठा के दूसरी पार्टी को मजबूर करती है कॉन्ट्रैक्ट एंटर करने के लिए। इसी को कहते हैं अनड्यू इन्फ्लुएंस। साथ ही साथ सैटरडे के दिन लेक्चर नंबर 6 में मैंने आपको और दो, अ, चीजें पढ़ाई थी, दो शब्दों के बारे में मैंने आपको बताया था, फ्रॉड एंड मिसरिप्रेजेंटेशन। कौन से दो शब्द है? फ्रॉड एंड मिसरिप्रेजेंटेशन। चाहे फ्रॉड है या चाहे मिसरिप्रेजेंटेशन है, पते की बात तो यह है कि झूठी बातें बोली गई है, और क्योंकि झूठी बातें बोली गई है तो अब ऐसे केस में you can not form a contract, because if there is no trust there can be no contract. झूठ के बेसिस पे कॉन्ट्रैक्ट एंटर नहीं किया जा सकता है। बस फर्क इतना है, फ्रॉड के केस में आपने इंटेंशनली झूठ बोला है, मतलब जब आपने वो 10 बेनिफिट्स बोले थे आलिया को, आपको पता था कि जो भी आप बोल रहे हो वो झूठ बोल रहे हो, बट फिर भी आपने झूठ का सहारा लिया था ताकि ये प्रोडक्ट बिक जाए। इसे कहते हैं फ्रॉड। मिसरिप्रेजेंटेशन में आपसे गलती से मिस्टेक हो गई है, गलती से मिस्टेक मतलब आपको लगा जो भी आपने कहा था वो सच है, वो सच के अलावा कुछ नहीं है, बट रियलिटी में वो सच नहीं था, वो झूठ था, बट आपको नहीं पता था वो बातें झूठी है। जो भी आपके आप, आपको आपके बॉस ने कहा था वही सारी चीजें आप आगे कस्टमर को बोल रहे थे, आपने खुद ने थोड़ी ना वो वाटर प्योरीफायर यूज किया था ये जानने के लिए कि सच में वो बेनिफिट्स हैं या नहीं है। मतलब जो झूठी बातें आपने बोली थी वो इनोसेंटली बोली थी, इनोसेंटली बोली थी, जानबूझ के ये झूठी बातें आपने नहीं बोली थी। बट देखो वापस से मैं कहना चाहती हूँ, चाहे आपने जानबूझ के बोला है इंटेंशनली या इनोसेंटली, गलती से आपसे मिस्टेक हो गई है, बातें तो झूठी है ना, और इसीलिए फ्रॉड या मिसरिप्रेजेंटेशन के द्वारा किसी को अगर आपने मजबूर किया है कॉन्ट्रैक्ट एंटर करने के लिए तो ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं। अगर आलिया को पता होता कि ये बेनिफिट्स जो है वो रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं करते तो शायद वो वाटर प्योरीफायर को कभी खरीदती ही नहीं। हाँ या ना? और मिस्टेक मैंने आपको कहा था कि मैं यूनिट नंबर थ्री में मिस्टेक के बारे में डिटेल में आपको समझाऊँगी। हमने लास्ट सेशन में और एक चीज के बारे में पढ़ा था and that was capacity of the parties. देखो, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट अगर आप एंटर करना चाहते हो, this person shall have the legal ability to enter into a valid contract. कोई भी पर्सन अगर कॉन्ट्रैक्ट एंटर करना चाहता है, he shall be having the legal capacity to enter into a contract. तो कब माना जाएगा that you have the legal powers to enter into a contract? When you are major, sound mind and not disqualified by law. वापस से सुनो, you are major, sound mind and not disqualified by law. तब माना जाएगा that you have the legal ability to enter into a contract. Yes or no guys? Yes. तो कब माना जाएगा that you are a major? When you have completed 18 years of age. माना जाएगा that you are a major when you have completed 18 years of age. तब माना जाएगा that you are a major. आपका अगर माइंड साउंड है, माइंड अगर आपका साउंड है, तभी उस स्टेट में आप कॉन्ट्रैक्ट एंटर कर सकते हो। तो इसके लिए मैंने आपको एक पीपीटी भी बताया था। मैंने आपको कहा था कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका माइंड परमानेंटली ही अनसाउंड होता है, permanently unsound, idiots. These people are those people whose mind is permanently unsound. अगर आपका माइंड परमानेंटली अनसाउंड है, you can never ever enter into a valid contract. You can never ever enter into a valid contract. But कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका माइंड टेम्पररीली साउंड और टेम्पररीली अनसाउंड होता है। ऐसे केस में such a person can enter into a contract when his mind is sound, when his mind is sound. जैसे कि a lunatic, a lunatic example हो सकता है a person having epileptic fits. Sometimes his mind is sound and sometimes it is unsound. Such a person can enter into a valid contract only when his mind is, बोलो बोलो बोलो, sound. Yes or no guys? Another example मैंने आपको दिया था जैसे कि a drunken person. आपने सोचा चलो सैटरडे नाइट है, टल्ली हो जाते हैं, अब ज्यादा पी ली ना आपने, पारा हाई हो गया, अब ऐसे केस में आपका माइंड तब साउंड नहीं है, यू आर ऑन हाई। अब ऐसे केस में इस समय पे your mind is unsound and therefore you can not enter into a valid contract. और थर्ड कैटेगरी जो है वो है person should not be disqualified by law, not be disqualified, not be disqualified. Two negatives will make a positive, means you shall be qualified to enter into a contract. So who are those persons who are qualified to enter into a contract? A person, जैसे कि कौन डिस्क्वालिफाइड है? A person who is a convict. Convict मतलब मुजरिम जो जेल की सजा काट रहा है, ऐसे पर्सन को हमने अलाउ नहीं किया to enter into a contract. Yes और नो गाइस? यस। तो ये था हमारा revision of the first 6 sessions that we had done, और मैंने हल्की सी झलक दी थी अबाउट कंसिडरेशन। कंसिडरेशन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे डिटेल में। अब कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए, तो देखो अब रिवीजन हो चुका है, अब आपको क्या करना है, स्ट्रेट बैठना है और कंसंट्रेट करना है on whatever I am going to tell you all right now. Please suspend whatever you all are doing, only full 100% attention on this particular subject. Come on everyone, come on. Consideration, मैं हूं मेरे टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 6 पे, पॉइंट नंबर 4। कंसिडरेशन की हल्की सी झलक मैंने आपको ऑलरेडी पहले दी थी, अब हम डिटेल में कंसिडरेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं। कंसिडरेशन मतलब समथिंग इन रिटर्न। कंसिडरेशन का क्या मतलब होता है? Something in return. So whatever you get in return is your consideration. Whatever you get in return is your consideration. इसी कंसिडरेशन का लैटिन वर्ड मैंने आपको समझाया था, इज क्विड प्रो क्यो। क्या है कंसिडरेशन का लैटिन वर्ड? सब लोग साथ में बोलो तो क्विड प्रो क्यो। ये quid pro quo, it is not an English word, it is a Latin word. Okay, it is a Latin word जिसका मतलब होता है कंसिडरेशन, और कंसिडरेशन का मतलब ही होता है something in return. Quid pro quo, quid pro quo means consideration, means something in return. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए कंसिडरेशन का होना जरूरी है। No consideration no contract, no consideration no contract. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए कंसिडरेशन का होना जरूरी है। तो याद कीजिए आमिर और शाहरुख का एग्जाम्पल। आमिर दे रहे थे कार, जिसके बदले में, जिसके बदले में उन्हें मिल रहे थे 50 लाख रुपए। So whatever he is getting in return, whatever he is getting in return, whatever he is getting in return is Aamir's consideration. So what is Aamir getting in return? 50 lakh रुपए, वो उनका कंसिडरेशन। अगर मैं शाहरुख के नजरिए से देखूं, शाहरुख दे रहे हैं 50 लाख रुपए, बट इन रिटर्न उनको मिल रही है कार, इन रिटर्न उनको मिल रही है कार, इन रिटर्न उनको मिल रही है कार। तो whatever you are getting in return is your consideration. तो शाहरुख के लिए कंसिडरेशन जो होगा that is going to be that car. Whatever you get in return is the consideration for the contract that you enter into. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए कंसिडरेशन का होना जरूरी है, याद रखना, नो कंसिडरेशन नो कॉन्ट्रैक्ट। और उसी को एक्सटेंड करते हुए, कंसिडरेशन के पॉइंट को एक्सटेंड करते हुए हमारा अगला पॉइंट है पॉइंट नंबर 5, जो कहता है आपका कंसिडरेशन होना तो जरूरी है, साथ ही साथ आपका कंसिडरेशन लॉफुल होना भी जरूरी है। हम्म, कंसिडरेशन तो होना जरूरी है, साथ ही साथ आपका कंसिडरेशन जो है वो लॉफुल होना भी जरूरी है। तो क्या होता है लॉफुल कंसिडरेशन? लॉफुल कंसिडरेशन मतलब a consideration that is legally allowed. जैसे कि से फॉर एग्जांपल, सुनो ना मेरी बात, मैंने, मैंने, मैंने क्या किया है, आ, मैंने, आ, ये घर को खरीदा है। सो देखो, घर खरीदना इस कॉन्ट्रैक्ट का ऑब्जेक्ट वैलिड है। ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का क्या मतलब होता है? ऑब्जेक्ट मतलब पर्पस, ऑब्जेक्ट मतलब पर्पस। तो मेरा पर्पस क्या है इस कॉन्ट्रैक्ट का? इस कॉन्ट्रैक्ट का पर्पस है that I want to purchase this house. My object is a lawful object. घर खरीदना क्या अलाउड है? Of course yes, it is allowed. But अब देखो मैं क्या बोलती हूँ, मैं बोल रही हूँ I want to purchase this house and in return, in return I will give say cocaine worth value of this house. से इस घर की कीमत जो है वो 50 लाख रुपए है और अब मैं कह रही हूं मैं 50 लाख का घर खरीदना चाहती हूं और इसी घर के बदले में, इसी घर के बदले में मैं क्या दे रही हूं, 50 लाख वर्थ कोकेन, वर्थ कोकेन। अब मुझे बताओ, कोकेन ड्रग्स, ड्रग्स में डील करना क्या ये लीगली अलाउड है? नहीं, ये लीगली अलाउड नहीं है। यहाँ पे मेरा जो कंसिडरेशन है, मेरा जो कंसिडरेशन है वो लॉफुल नहीं है, और क्योंकि ये कंसिडरेशन लॉफुल नहीं है, ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कंसिडर नहीं हो सकता है। तो एक कंसिडरेशन तो होना जरूरी है, no consideration no contract, plus आपका कंसिडरेशन जो है वो लॉफुल भी होना जरूरी है। कंसिडरेशन तो लॉफुल होना जरूरी है, प्लस आपका जो ऑब्जेक्ट है कॉन्ट्रैक्ट का, आपका जो पर्पस है कॉन्ट्रैक्ट का, वो भी लॉफुल होना जरूरी है। So basically point number 5 is talking about two things.
One, your consideration shall be lawful and two, your object shall also be lawful. अब देखो इसी चीज के बारे में, इसी ऑब्जेक्ट के बारे में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं आगे। ये देखो ऑब्जेक्ट के बारे में पहली बात तो फर्स्ट बुलेट हम लोग रीड करते हैं, the consideration and object of the agreement must be lawful. Section 23 states that consideration or object is not lawful when it is आपकी बुक की हार्ड कॉपी प्रिंट आउट जो है आपके आंखों के सामने होंगे। मैं चाहती हूं आप एक पेन लो और आप अंडरलाइन कीजिए और नंबरिंग दो। One, it shall not be, sorry, prohibited by law. It shall not be prohibited. Prohibited मतलब क्या? It shall not be forbidden by law. Forbidden मतलब banned. It shall not be banned by law. Second, it shall not be such, point number 2 दीजिए, that it is defeating the provision of law. 1 आपने किसको दिया है? It shall not be prohibited by law. 2 आपने दिया है it shall not defeat the provisions of law. Third, it shall not involve a fraud or cause injury to a person or property of another person. तो 4, 3 दीजिए, it shall not be fraudulent. 4 दीजिए, it shall not cause injury to any other person, or it shall not be regarded as immoral or opposed to public policy. तो ये पांच चीजें हैं। अगर ये पांच चीजें होती है कॉन्ट्रैक्ट में तो माना जाएगा आपका ऑब्जेक्ट लॉफुल नहीं है, आपका कंसिडरेशन जो है वो लॉफुल नहीं है। ये पांचों भी चीजें मैं आपको इन डिटेल एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। अभी तो मैंने खैर सिर्फ रीडिंग करवाया था, बट अब मैं एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। आइए, सबसे पहला point, And nobody is going to concentrate on the writing part. You only have to concentrate on the conceptual clarity part. जैसे ही मेरा सिखा के हो जाएगा, मैं आपको 2 मिनटों का समय दूंगी for the writing part. Right now, just concentrate on the examples that I'm going to give you. मैंने आपको पहले दिन ही प्रॉमिस किया था, मेरा सब्जेक्ट तो है थ्योरेटिकल, बट मेरा अप्रोच होगा एकदम ही प्रैक्टिकल। हर एक चीज के लिए I am going to give you n number of examples so that ये चीजें आपके दिमाग में फिट हो जाए। क्योंकि देखो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो है, it is an act which is used every day. मैंने आपको बताया था दिन में एटलीस्ट 10 बार आप कॉन्ट्रैक्ट एंटर करते होगे। कल जाके आप मेडिकल स्टोर में गए, आपने मेडिसिन कुछ खरीदे, कॉन्ट्रैक्ट एंटर हुआ है। कल जाके सपोज चलो लॉकडाउन खत्म हो जाता, अब तो खैर लॉकडाउन 4.0 भी शुरू हो गया, बट सपोज अज्यूम करते हैं चलो मई का महीना खत्म हो गया, लॉकडाउन 4.0 खत्म हो चुका है, अब सब कुछ खुल गया है, आप जाते हो से टू अ सलून और हेयर स्पा करवाते हो, तो क्या ये कॉन्ट्रैक्ट है? यस। आप जाते हो एक रेस्टोरेंट में और आप खाना खाते हो, क्या ये एक कॉन्ट्रैक्ट है? यस, ये एक कॉन्ट्रैक्ट है। आप बुक माई शो पे टिकट्स बुक करते हो और आप थिएटर में जाते हो और मूवी देखते हो, क्या ये एक कॉन्ट्रैक्ट है? यस, ये एक कॉन्ट्रैक्ट है। आप आपके कपड़े जो है लॉन्ड्री में देते हो, क्या ये एक कॉन्ट्रैक्ट है? जी हाँ, ये एक कॉन्ट्रैक्ट है। आपका मोबाइल खराब हो गया, उसको आपने रिपेयरिंग के लिए दिया है, क्या ये एक कॉन्ट्रैक्ट है? जी हाँ, ये एक कॉन्ट्रैक्ट है। इतने समय से आपकी गाड़ी बंद थी, लॉकडाउन पहला जो शुरू हुआ था वो था from the twenty second of March, in fact twenty first को जनता कर्फ्यू था, तब से आपकी गाड़ी जो है वैसी की वैसी आपके पार्किंग लॉट में खड़ी हुई है, तो आपकी गाड़ी जो है उसकी इंजन खराब हो गई, उसको आपने सर्विसिंग के लिए दिया है, क्या ये एक कॉन्ट्रैक्ट है? जी हाँ, ये एक कॉन्ट्रैक्ट है। आपने आपके डी टू एच का रिचार्ज करवाया, क्या ये एक कॉन्ट्रैक्ट है? जी हाँ, ये एक कॉन्ट्रैक्ट है। देखो n number of, uh, contracts you enter into, uh, into with different people throughout your day. तो देखो ये सब्जेक्ट जो है जरूर थ्योरेटिकल होगा, बट मेरा अप्रोच बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिकल होगा, so that you are able to relate this law with your life, so that it becomes more interesting for you all to understand and grasp this subject. तो सुनिए मेरी बात, लॉफुल ऑब्जेक्ट कब होता है? लॉफुल ऑब्जेक्ट जब ये चीजें नहीं होती है तो माना जाएगा आपका कॉन्ट्रैक्ट लॉफुल है, मतलब आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। कौन सी कौन सी चीजें अलाउड नहीं है? कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसका ऑब्जेक्टिव ऐसा कोई काम करना है which is forbidden by law, forbidden मतलब it is prohibited by law, prohibited मतलब it is banned by law, और वही चीज करने का वादा आपने किया है, तब ऐसे केस में आपका कॉन्ट्रैक्ट का ऑब्जेक्टिव लॉफुल नहीं है और आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं माना जाएगा। जैसे कि से फॉर एग्जाम्पल मिस्टर एक्स ने मिस्टर वाई को पांच लाख रुपए दिए मिस्टर जेड का खून करने के लिए, तो एक्स और वाई के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो है मर्डर का। मर्डर का। अब मुझे बताओ मर्डर करना क्या लीगली अलाउड है? Is it allowed by law? No, it is forbidden by law, it is prohibited by law. Murder करना अलाउड नहीं है, वो फॉरबिडन है, वो प्रोहिबिटेड है। और अगर आपका ऑब्जेक्टिव ऐसा कुछ है जो फॉरबिडन है बाय लॉ, तो आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कंसिडर नहीं हो सकता। हाँ या ना? तो देखो, act which is forbidden by law. Example, X ने Y के साथ कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया Z का खून करने के लिए, मर्डर करने के लिए। यहां पे आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो लीगली अलाउड नहीं है, it is prohibited by law ना, it is a crime. किसी का खून करना एक गुनाह होता है, एक क्राइम होता है, तो ऐसा कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होता है क्योंकि उसका ऑब्जेक्टिव लॉफुल नहीं है।
पॉइंट नंबर टू कहता है, पॉइंट नंबर टू, कोई कुछ नहीं लिखने वाला, only concentrate on the points and the example. Act जो मैं करने जा रही हूं वो तो अलाउड है, एक्ट जो मैं करने जा रही हूं वो तो अलाउड है, बट ये एक्ट को करने का तरीका जो था वो गलत हो गया। एक्ट जो मैं कर रही हूं वो अलाउड है, means it is permitted by law, permitted means it is allowed by law, but जिस तरीके से मैंने ये काम को किया है, it is defeating the provisions of some other law, it is defeating the provisions of some other law. वापस से सुनो मेरी बात, पहले वाले पॉइंट में, फर्स्ट वाले पॉइंट में जो मैं करने जा रही हूं वो ही फॉरबिडन था बाय लॉ। पॉइंट नंबर टू में जो चीज को मैं करने जा रही हूं, जो चीज को मैं करने जा रही हूं वो चीज को करना तो अलाउड है, वो चीज को करना तो अलाउड है, बट my dear friends जो तरीके से मैंने किया है it is defeating the provisions of some other law. जैसे कि से फॉर एग्जाम्पल, अब, अ, लॉकडाउन का जमाना है, घर पे कोई मेड्स नहीं आ रही है, तो मैंने सोचा क्यों ना एक, अ, डिश वॉशर को खरीदा जाए, जिससे बर्तन धुलते हैं ना, डिश वॉशर को खरीदा जाए। तो अब एक इलेक्ट्रॉनिक स्टोर के मालिक से, ओनर से मेरी पहचान थी, तो मैंने वो बंदे को कॉल किया और मैंने कहा कि भैया आपके शॉप में तो डिश वॉशर हो गए, please deliver a dish washer at my house, I will pay for that dish washer. अब देखो, डिश वॉशर खरीदना, डिश वॉशर खरीदना क्या ये अलाउड है या नॉट अलाउड है? Is it allowed by law और is it forbidden by law? Of course it is allowed. Dish washer खरीदना, it is an electronic product and it is allowed to purchase a dish washer. But अब देखो, मैं मेरे ये दोस्त को कहती हूँ, ये डिश वॉशर जो मैं खरीदूँगी ना, तो इसका बिल मत करना। बिल मत करना मतलब आप समझ रहे हो, इसका अकाउंटिंग मत करना, इसके वजह से अब मुझे जीएसटी देने की जरूरत नहीं रहेगी। तो अब देखो, जो चीज मैं करने जा रही हूँ, डिश वॉशर को खरीदना, वो अलाउड है, बट जो तरीका है वो गलत है, जो तरीका है वो गलत है, क्योंकि जीएसटी अगर मैं नहीं देती हूँ, am I defeating the provisions of the goods and service tax act? Yes और नो गाइस? जीएसटी एक्ट के प्रोविजंस को मैं डिफीट कर रही हूँ, तो मेरा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव लॉफुल नहीं माना जाएगा और मेरा कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होगा। यहाँ पे एग्जाम्पल में मैंने मेडिसिन लिखा है, आप कोई भी चीज का एग्जाम्पल लिख सकते हो जिसका आपने टैक्स का पेमेंट नहीं किया और ऐसे ही आपने क्या कर दिया, गुड्स को खरीद लिया। Third point, agreements which are opposed to public policy. मतलब बेसिकली आपने ऐसे कोई कॉन्ट्रैक्ट को एंटर किया है जो जनहित के अगेंस्ट है, पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट है। देखो, आप जानते हो कि गवर्नमेंट जो है बहुत सारे अवार्ड्स देती है, जैसे कि से फॉर एग्जांपल पद्म विभूषण अवार्ड। अब मैंने क्या किया, मैंने सोचा एक पब्लिक सर्वेंट से बात की, कुछ पहचान निकाली, कुछ कॉन्टैक्ट्स निकाली, उससे बात की और उसको कुछ कंसिडरेशन फीस दी। आप समझ गए होगे मैं क्या कहना चाहती हूँ। मैंने उसको कुछ फीस दी to consider to give this Padma Vibhushan award to myself. और उसने क्या किया, फीस लेकर इस चीज को कंसिडर किया and I was awarded by this particular Padma Vibhushan award. अब देखो मेरे अलावा भी दूसरे बहुत सारे कैंडिडेट्स थे, बहुत सारे लोग थे जो ये पर्टिकुलर अवार्ड के मुझसे ज्यादा हकदार थे, बट ये जो चीज मैंने की है, मुझे बता, is it opposed to public policy? Yes, it is opposed to public policy. Such a contract is actually not a contract. ये कॉन्ट्रैक्ट कभी वैलिड नहीं है और एनफोर्सेबल बाय लॉ भी नहीं होता है। Next point number 4, agreement which is immoral in nature. Immoral मतलब against your morals. Against your morals मतलब आपके जो वसूल होते हैं ना, आपके प्रिंसिपल्स, उसके अगेंस्ट है ये पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट, तो ऐसा कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड नहीं होता। Obviously immoral declared by the court of law, क्योंकि morals is a very subjective thing. तो इमोरल किनके हिसाब से it is immoral? Immoral according to the court of law. जैसे कि से फॉर एग्जांपल, uh, से फॉर एग्जांपल, uh, एक हस्बैंड है, एक वाइफ है और वाइफ का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चालू है। सो से पति पत्नी और वो, ठीक है, हस्बैंड है, वाइफ है और वाइफ का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर उसके साथ चल रहा है। अब देखो वो जो वो है ना, वो, वो क्या कहता है पत्नी से, वो कहता है, मतलब उसका बॉयफ्रेंड उसको कहता है कि मैं तुझे 1 सीआर रुपीस दूँगा, तू अपने हस्बैंड के साथ तलाक कर ले, मतलब you go for a divorce for your, uh, with your husband. अब ऐसे केस में वो बीवी और उसके बॉयफ्रेंड के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट एंटर हुआ है is a contract which is considered as immoral by the court, it is against the morals. और ऐसे कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्सेबल नहीं होते हैं, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्सेबल नहीं होते, मतलब कल जाके अगर बीवी ने 1 करोड़ रुपए बॉयफ्रेंड से ले लिए और पति को भी अगर डिवोर्स नहीं दिया तो वो जो बंदा है, वो बॉयफ्रेंड, वो पत्नी के अगेंस्ट केस फाइल नहीं कर सकता है, कोर्ट उसकी बातें एंटरटेन ही नहीं करेगी। यहाँ पे इस कॉन्ट्रैक्ट का ऑब्जेक्टिव जो है वो मॉरल कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो देखो ये बातें अगर है, ये चारों बातें अगर है तो माना जाएगा आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो वैलिड नहीं है, क्योंकि उसका ऑब्जेक्टिव अनलॉफुल है। हम्म, तो मैं चाहती हूं आप ये पूरा पीपीटी जो है आपके नोटबुक में लिख दो, थोड़ा सा भी अगर आपको समझा है तो मेरे लिए काफी हो जाएगा, बिकॉज इन डिटेल हम इन चीजों के बारे में पढ़ने वाले हैं in unit number 3 and unit number 4। In fact unit number 3 और 4 में मैं 3 सेशंस देने वाली हूँ, कंप्लीट 3 सेशंस, मतलब 3 घंटे हम लोग सिर्फ और सिर्फ बातें करने वाले हैं relating to lawful and unlawful object, lawful and unlawful consideration. हल्की सी झलक इस यूनिट नंबर 1 में थी क्योंकि सेक्शन नंबर 10 में इसका रेफरेंस था, जिसमें सिर्फ एक चीज बताई गई है, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए आपका कंसिडरेशन का लॉफुल होना जरूरी है और आपका ऑब्जेक्टिव का लॉफुल होना जरूरी है। अगर आपका ऑब्जेक्टिव ऐसा है which is forbidden by law, आपका ऑब्जेक्टिव वैलिड नहीं है और कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होता है। साथ ही साथ इसमें और दो, दो तीन छोटी छोटी चीजें भी थी, बट अगर ना भी समझा इट इज ओके, अगर समझा है तो क्या बात है, ना भी समझा इट इज ओके। 3 घंटे के बारे में, 3 घंटों हम लोग इसी टॉपिक के बारे में चर्चा करने वाले हैं। करंटली मैं चाहती हूँ ये जो पीपीटी है, ये पीपीटी आप आपके नोटबुक में लिखिए। Your time starts now, come on, 2 minutes में दे रही हूँ, सबको लिखना है एकदम शिद्दत से। चलो।
हो गया लिख के? चलो write down fast fast and not slow slow slow. Okay, I am assuming that you are done with the writing part. चलो हम लोग बढ़ते हैं आगे।
एक लास्ट पॉइंट है इस पर्टिकुलर टॉपिक का, सेक्शन नंबर 10 का, जो कहता है आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है, अग्रीमेंट जो है, it shall not be expressly declared to be void, it shall not be expressly to be declared as void. ये चीज जो है, ये जो टॉपिक है, ये हम लोग पेंडिंग रखेंगे आज के लिए, ये हम लोग बाद में करने वाले हैं। मैं आपको दिखाना चाहती हूं, शायद आपके नोट्स में नहीं होगा, बट बाद में जब आप हमारे लेक्चर्स सब्सक्राइब करोगे you will get the full book, उसमें ये सारी चीजें लिखी होगी। अगर आप देखोगे एक फुल टॉपिक है, पूरा का पूरा एक टॉपिक ही है। बताती हूं मैं आपको, एक ही मिनट। ये देखिए, agreements expressly declared as void, एक पूरा का पूरा टॉपिक ही है। देखो जो शुरू हो रहा है इस पेज नंबर 47 से, पूरा 47, 48, 49, 50 और 51 तक ये जाता है। So basically agreements expressly declared as void, इसका पूरी अपनी एक दुनिया ही है जो मैं बाद में कराने वाली हूं। तो मैं चाहती हूं आप क्या करो, आप ये जो पेज नंबर है, अ, जहां पे हम लोग थे, कौन से पेज पे थे हम लोग, ये पेज पे, पेज नंबर 6 पे आप आपकी टेक्स्ट बुक्स के पेज नंबर 6 का पॉइंट नंबर 6 जो है उस पे आप लिख दीजिए, please refer page number 47, please refer page number 47, refer page 47, ये चीज लिख दीजिए। ये टॉपिक जो है वो पेंडिंग है जो हम करने वाले हैं बाद में, हाँ या ना? Yes. So this is about section number 10। आगे बढ़ने के पहले जो कुछ भी सेक्शन नंबर 10 में मैंने आपको पढ़ाया है वो मैं रिवाइज करना चाहती हूँ। उसके बाद तुरंत हम लोग शुरू करने वाले हैं classification of contracts on the basis of validity. But पहले ये टॉपिक को रिवाइज करेंगे और फिर हम बढ़ेंगे आगे। यस, सबसे पहली बात तो कोई भी कॉन्ट्रैक्ट बनने के लिए क्या अग्रीमेंट का होना जरूरी है? यस, क्योंकि agreement enforceable by law is a contract, agreement enforceable by law is a contract, agreement enforceable by law is a contract. तो अग्रीमेंट का होना जरूरी है। अग्रीमेंट ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस से बनता है।
जब एक्सेप्टेंस दिया जा रहा है आपका कंसेंट फ्री होना जरूरी है। तो पहली बात तो मंजूरी मिलना जरूरी है। अगर रिजेक्शन मिल गया तो अग्रीमेंट ही नहीं होती, और अगर अग्रीमेंट नहीं है तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता। कंसेंट तो होना जरूरी है, आपका कंसेंट फ्री होना जरूरी है। कंसेंट फ्री कब होता है? When it is not caused by coercion, undue influence, fraud, misrepresentation and mistake. Parties shall have the capacity to enter into a contract. तो कब माना जाएगा कि आप में कैपेसिटी है कॉन्ट्रैक्ट एंटर करने की? When you are of sound mind, major and not disqualified by law. आपका कंसिडरेशन लॉफुल होना जरूरी है, आपका ऑब्जेक्टिव लीगल होना जरूरी है, और आपकी agreement shall not be declared expressly to be void. ये पॉइंट को एक्सप्लेन करना बाकी है। Apart from that the first 5 points have already been explained to you all. साथ ही साथ सेक्शन 10 के अलावा, सेक्शन 10 में तो ये 6 पॉइंट्स लिखे हुए, बट उसके अलावा कुछ दूसरे पॉइंट्स हैं जिनका होना जरूरी है in order to form a valid contract. कौन से ये पॉइंट्स? कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए आपको लगेगी कम से कम 2 पार्टीज, आपका इंटेंशन होना चाहिए to create a legal obligation, no enforceability, no contract. साथ ही साथ अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट ऐसे टाइप का कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें वो कुछ टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स का होना जरूरी है, तो जब तक वो टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं होती तब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होता है। आपका कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स का मीनिंग वेग नहीं होना चाहिए, means it should be certain to being interpreted, there should be a certainty of the meaning, and the contract का term should be such that there should be a possibility of its performance. ये सारी चीजें अगर आपको मिलती है तो माना जाएगा कि आपका कॉन्ट्रैक्ट है एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। यस और नो गाइस? यस। चलो आज अब हम लोग बढ़ेंगे आगे। आ जाइए on page number 7, types of contracts. Page number 7, types of contracts. सबसे पहला क्लासिफिकेशन जो है that is on the basis of validity. Classification जो है तीन हिस्सों में मैंने डिवाइड किया। देखो, validity, formation and performance. Validity, formation and performance. On the basis of validity, on the basis of validity, contracts are divided into 5 types. Contracts are divided into 5 types. Valid contract, void contract, voidable contract, illegal agreements and unenforceable contracts. सबसे पहला जो पॉइंट है that is a valid contract. Don't worry, आज हम लोग सिर्फ पहले 3 पॉइंट्स करने वाले हैं, valid, void and voidable contract. सबसे पहला पॉइंट जो है वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कब माना जाएगा?
कि आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है इज अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। हर वो कोई चीज, हर वो कोई चीज, हर वो कोई चीज जो एक्ट में लिखी गई है in order to form a valid contract, अगर आपके कॉन्ट्रैक्ट में प्रेजेंट है तो माना जाएगा आपका contract is a valid contract. वापस से सुनो मेरी बात, हर वो कोई चीज, हर वो कोई चीज जो एक्ट में लिखी गई है, जो आपके कॉन्ट्रैक्ट में प्रेजेंट होना जरूरी है in order to form a valid contract, अगर वो प्रेजेंट है तो माना जाएगा आपका contract is a valid contract. तो पहला classification is the simplest classification of all, all जो कहता है आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड तब होता है जब all the essentials of a valid contract are present in your contract. तो देखो, आइए हम लोग रीड करते हैं together. Everyone has to read with me. What do you mean by a valid contract? देखिए, what do you mean by a valid contract? An agreement, an agreement which is binding and enforceable is a valid contract. Underline this point. इसको मैंने ब्लू करना मैं भूल गई हूँ, आपको अंडरलाइन करना है इस चीज को, हाईलाइट करना है इसको अगर आपके पास हाईलाइटर है तो। It contains all the essentials, all the essentials, all the essentials of a valid contract. ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट जिसमें हर वो कोई एसेंशियल जिस जो लॉ मेकर ने लिखा है एक्ट में वो अगर प्रेजेंट है तो ऐसा कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा एज अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जिसमें हर वो कोई चीज प्रेजेंट है जो होनी चाहिए थी in order to form a valid contract, अगर वो प्रेजेंट है तो आपके कॉन्ट्रैक्ट को मानेंगे हम एक valid contract. Point number 2, void contract. But देखो, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट समझाने के पहले मैं आपको एक दूसरा शब्द समझाना चाहती हूं, दैट इज वॉइड अग्रीमेंट। देखो, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट ये कॉन्सेप्ट समझने के लिए, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट ये शब्द को समझने के लिए आपको ये समझना जरूरी है what do you mean by the word void agreement. Void agreement, void agreement, void agreement. पहली बात तो वॉइड इस शब्द का क्या मतलब होता है? Void is also a Latin word और इस शब्द का मतलब होता है इनवैलिड। तो अगर आपको वॉइड ये शब्द का मतलब नहीं पता है, प्लीज इस शब्द का मतलब लिख दीजिए। वॉइड इस शब्द का मतलब होता है इनवैलिड। वॉइड इस शब्द का मतलब होता है इनवैलिड।
वॉइड इस शब्द का मतलब होता है इनवैलिड। क्या समझा रही मैं आपको? Void agreement, void agreement, void agreement, void agreement मतलब इनवैलिड अग्रीमेंट। देखो यहाँ पे तो आपका कॉन्ट्रैक्ट बना ही नहीं है, आपका अग्रीमेंट अग्रीमेंट ही रह गया, आपका अग्रीमेंट जो है वो अग्रीमेंट ही रह गया। ये चीज कब होती है? स्टार्टिंग से ही, स्टार्टिंग से ही, इनिशियल स्टेज से ही अगर एक आधा एसेंशियल एलिमेंट मिसिंग है, स्टार्टिंग से ही अगर one of the essential elements that was required to form a valid contract is absent, तो माना जाएगा आपका अग्रीमेंट ही इनवैलिड है, मतलब आपका अग्रीमेंट जो है वो वॉइड है। जैसे कि let me give you an example, एक क्या मैं पाँच एग्जांपल्स आपको दे दूँगी यार, सुनो ना मेरी बात। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए you should be major, sound mind and not disqualified by law. You should be major, sound mind and you should not be disqualified by law. अब देखो आपने क्या किया, you entered into a contract with a minor, with a बालक, you entered into a contract with a बालक। अब मुझे बताओ, बालक minor, does he have the capacity to enter into a contract? Mm-hmm. No. If he does not have the capacity to enter into a contract, क्या कभी ये कॉन्ट्रैक्ट बनेगा? नहीं। स्टार्टिंग से ही, इंसेप्शन से ही, बिगिनिंग से ही हम कहेंगे this is a void agreement, invalid agreement है, क्योंकि माइनर के पास कॉन्ट्रैक्चुअल पावर्स नहीं होते हैं। अनदर एग्जाम्पल, मैम आपने प्रॉमिस किया था पाँच एग्जाम्पल दे रही हूँ ना, तो देखो एग्जाम्पल नंबर वन वॉइड अग्रीमेंट का is that you have entered into a contract with a minor. Example number two, uh, से मैं किसी तांत्रिक के पास गई और uh, वो तांत्रिक से मैंने कहा uh, कि uh, बाबा आप ये चाहे करोड़ों रुपए क्यों ना ले लो, बट ये जो मिस्टर एक्स है, से he is one of our relatives, please make this dead person alive. मुझे बताओ, डेड पर्सन को अलाइव करना, क्या इस चीज को परफॉर्म करना पॉसिबल है? नहीं। अगर कोई चीज का परफॉर्मेंस पॉसिबल नहीं है, can you enter into a valid contract? No. तो ये क्या है? Example of a void agreement. Void agreement, ये वॉइड स्टार्टिंग से ही थी, ये इनवैलिड स्टार्टिंग से ही थी, क्योंकि इस चीज को परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं है।
Example number 3, come on, example number 3। क्या आप सोच सकते हो वॉइड अग्रीमेंट का कोई example? You entered into a contract with an idiot. Idiot मतलब जो दोस्तों को मस्ती मस्ती में इडियट कहते हो वैसा वाला इडियट नहीं, एक्चुअली अ पर्सन जिसका माइंड परमानेंटली ही अनसाउंड है, जिसका माइंड परमानेंटली ही अनसाउंड है। ऐसे केस में आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कंसिडर नहीं हो सकता है। स्टार्टिंग से ही वो इनवैलिड था, इसको हम कहेंगे as a void agreement, void agreement, void agreement. It was invalid right from the beginning. Example number 4 क्या हो सकता है? एग्जाम्पल नंबर 4, आप गए कोई दुकान पे और आपने कहा कि भैया give me 1 litre of oil, और वहाँ पे मिलता है कुकिंग ऑयल भी, हेयर ऑयल भी, मोटर ऑयल भी। तो अब ऐसे केस में क्योंकि आपके टर्म्स वेग है, आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं हो सकता है, आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं हो सकता है, आपका अग्रीमेंट वॉइड है, आपका अग्रीमेंट जो है वो वॉइड है, आपका अग्रीमेंट जो है वो माना जाएगा एज वॉइड। और फिफ्थ और last example could be से you entered into a contract, you entered into a contract to kill someone, किसी का मर्डर करना, किसी का खून करना, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट आपने अगर किसी के साथ एंटर किया है, या किसी के घर पे जाके, अ, डकैती करना, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट अगर आपने एंटर किया, या तो से फॉर एग्जाम्पल, अ, आपको आईएएस ऑफिसर बनना, या आईएएस ऑफिसर के लिए आपने किसी पब्लिक सर्वेंट को घूस दी, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट आपने एंटर किया है ताकि आपको वो सीट मिल जाए। अब ऐसे केस में ऐसे सब कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं उनका ऑब्जेक्टिव लॉफुल नहीं होता है, ये अग्रीमेंट्स ही वॉइड माने जाते हैं। तो देखो मैंने कहा तो, तो आप 5 बट दे दिए, मैंने आपको 7 examples of void agreements. Void agreements ऐसे अग्रीमेंट्स होते हैं जो स्टार्टिंग से ही वॉइड होते हैं, जो इनिशियली ही वॉइड होते हैं। इसके लिए एक लैटिन वर्ड है, लैटिन वर्ड, और ये जो लैटिन वर्ड है वो है वॉइड एब इनिशियो। एक मिनट मैं लिख देती हूँ उसको। लैटिन वर्ड जो है वो है void ab initio. So void ab initio is a Latin word जिसका मतलब होता है, जिसका मतलब होता है that this agreement is void in nature. This agreement is void in nature. Void ab initio is not an English word, it is a Latin word जिसका मतलब होता है that such an agreement, such an agreement is Invalid, invalid, invalid right from the beginning. Yes और नो गाइस? यस। ऐसी अग्रीमेंट जो है it is invalid right from the beginning, right from the beginning, right from the beginning वो इनवैलिड थी। देखो ab initio, ab initio, ab initio मतलब स्टार्टिंग से, और वॉइड का मतलब तो मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया था, वॉइड का मतलब होता है इनवैलिड। तो ऐसी कोई अग्रीमेंट, ऐसी कोई agreement which is invalid right from the beginning, right from the beginning is known as, is known as void agreement, void agreement, void agreement. मैं क्या चाहती हूं, मैं चाहती हूं आप लोग आपके नोटबुक्स निकालो and come to a fresh double sheet of paper पे आपको आना है, डबल शीट ऑफ पेपर पे आना है। Okay, come to a fresh new double sheet of paper और हेडिंग आपको देना है टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। सेंटर में हेडिंग दीजिए। हम लोग एक पापा चार्ट, एक मास्टर चार्ट बनाने वाले कॉन्ट्रैक्ट्स का टाइप का। आपको हेडिंग देना है एकदम बीच में, एकदम सेंटर पे, टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स। ओके, और इसी चार्ट के तीन हिस्से आपको डिवाइड करने हैं, तीन हिस्से। हेडिंग आपको देना है एकदम ऊपर टॉप पे टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, और इस चार्ट को तीन हिस्सों में आपको डिवाइड करना है। और जो ये तीन हिस्सों में आपने उसको डिवाइड किया है उसके बेसिस आपको लिखने हैं, validity, formation, performance. Validity, formation and performance. Validity, formation and performance. Validity, formation and performance. सबसे पहला पॉइंट जो है वैलिडिटी का, आपको उसके नीचे पॉइंट नंबर वन लिखना है, वन, पॉइंट नंबर वन, और हेडिंग लिखना है वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। क्या लिखोगे हेडिंग? Valid contract.
लिख लिया? यस। अब वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के नीचे एक सेंटेंस में आपको लिखना है वैलिड कॉन्ट्रैक्ट का क्या मतलब होता है। मैं डिक्टेट कर रही हूं आज क्योंकि पहली बार आप ये चार्ट बना रहे हो, कल से आपका होमवर्क शुरू हो जाएगा और आपको होमवर्क एकदम शिद्दत में लिखना है और मुझे बताना है, हाँ या ना? तो अब देखो आप क्या करने वाले हो, आप लोग लिखने वाले हो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, पॉइंट नंबर वन, और वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के नीचे आप लिखो a contract which contains, a contract which contains, a contract which contains all the essential elements, all the essential elements as prescribed under the act, which contains all the essential elements as prescribed under the act, as prescribed under the act, is known as, is known as, is known as a valid contract, is known as a valid contract. अब देखो आप क्या करो, आपके डबल शीट ऑफ पेपर पे ये चार्ट है, उसके आगे वाले या पीछे वाले पेज पे आप लिखो, चार्ट पे नहीं लिखना है, उसके आगे या पीछे वाले पेज पे आपको लिखना है। आपको लिखना है वॉइड अग्रीमेंट्स, लिखो void agreements, void agreements, chart पे नहीं लिखना है, आगे या पीछे वाले कोई पेज पे लिखना है। Void agreement, void agreement, void agreement. और वहां पे लिखो वॉइड अग्रीमेंट के वहां पे लिखो ब्रैकेट में वॉइड एब इनिशियो। स्पेलिंग के लिए आप स्क्रीन को रिफर कर सकते हो, void ab initio, void ab initio. और एक्सप्लेनेशन दीजिए, An agreement which is invalid right from the beginning is a void agreement. An agreement which is invalid right from the beginning. An agreement which is invalid right from the beginning Is an void agreement, is an void agreement. अब आप बोलोगे मैम आपने ये वॉइड अग्रीमेंट का कॉन्सेप्ट ही क्यों पढ़ाया? क्योंकि जब तक आपको वॉइड अग्रीमेंट नहीं समझेगा आपको वॉइड कॉन्ट्रैक्ट ये शब्द नहीं समझेगा। इनफैक्ट वॉइड अग्रीमेंट और वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। वैलिड कॉन्ट्रैक्ट जो मैंने आपको पहले सिखाया था, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट जिसमें हर वो कोई चीज जो प्रेजेंट होनी चाहिए थी वो प्रेजेंट है, उसको क्या कहते हैं? वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। और अभी जो मैंने आपको पढ़ाया वॉइड अग्रीमेंट, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। क्या होता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट? ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट जो पहले तो वैलिड था बट बाद में ऐसा कुछ हादसा हुआ जिसके वजह से अब कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं है, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को कहते हैं एज अ वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। तो देखो वापस से सुनो मेरी बात, वॉइड अग्रीमेंट स्टार्टिंग से ही इनवैलिड है। हम्म, वॉइड अग्रीमेंट स्टार्टिंग से ही इनवैलिड है, वो कभी कॉन्ट्रैक्ट बनी नहीं, उसका जन्म ही हुआ एज एन अग्रीमेंट और वो मरती भी है एज एन अग्रीमेंट। बट जो वॉइड कॉन्ट्रैक्ट का कॉन्सेप्ट मैं पढ़ा रही हूँ, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट का कॉन्सेप्ट मैं आपको पढ़ा रही हूँ, वो पैदा हुई है एज अ कॉन्ट्रैक्ट, बट बाद में ऐसी कुछ घटना हुई जिसके वजह से अब कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए आज वो इम्पॉसिबल हो गई है, इनवैलिड हो गई है, और इसलिए अब हम उसको कहते हैं as a void contract, void contract, void contract. Ma'am example please. Yes, जो वादा किया था वो जरूर पूरा निभाऊँगी। सब्जेक्ट तो है थ्योरेटिकल बट अप्रोच होगा वेरी प्रैक्टिकल। ये देखो इस एग्जाम्पल में क्या हुआ है, एक बायर है और एक सेलर है, और इन्हीं बायर और सेलर के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट एंटर हुआ है ऑन द फर्स्ट ऑफ जनवरी 2019। क्या कॉन्ट्रैक्ट एंटर हुआ है? इसी घर को खरीदने का और बेचने का। तो ऑब्वियसली बात है बायर घर खरीदने वाला है और सेलर घर को बेचने वाला है। 1 जनवरी 2019 को दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट एंटर हुआ है कि ये जो घर है ये मैं आपको बेचूँगा ऑन द टेंथ ऑफ जनवरी। तो देखो कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया है 1 जनवरी को, कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया है 1 जनवरी को, बट परफॉर्म होने वाला है टेंथ ऑफ जनवरी को। कॉन्ट्रैक्ट एंटर किया गया है on the first of January, but it is going to be performed on the tenth of January. एक तारीख को जब दोनों पार्टीज ने वादा किया घर को बेचने का और घर को खरीदने का, तब बायर ने 2 लाख रुपए का टोकन अमाउंट भी दे दिया। तब बायर ने 2 लाख रुपए का टोकन अमाउंट भी दे दिया ना। बट अब देखो, कॉन्ट्रैक्ट एंटर करने के बाद, मतलब 1 तारीख के बाद, बट परफॉर्मेंस के पहले अनफॉर्चुनेटली इस घर को आग लग गई और पूरा घर जो है जल के चूर चूर हो गया ना। पूरा घर जो है तहस महस हो गया, घर को आग लग गई और घर जो है जलकर राख बन गया। ये कब की बात है? ये है बात 7 तारीख को, जब कॉन्ट्रैक्ट एंटर हो चुका था बट परफॉर्मेंस करना बचा हुआ था। 1 तारीख के बाद और 10 तारीख के पहले ऐसी कोई घटना हो गई जिसके वजह से अब कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं है। तो अब आज ये घटना होने के बाद, 7 तारीख की ये घटना होने के बाद, अब इस पल से हम कहेंगे ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, ये कॉन्ट्रैक्ट जो है is a void contract, void contract, void contract, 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 क्योंकि पहले तो वो कॉन्ट्रैक्ट था ना, बाद में ऐसी कुछ घटना हुई जिसके वजह से इसको परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं हुआ, इसलिए अब हमने उसको कह दिया शब्द वॉइड, इनवैलिड। अब वो इनवैलिड है, बट पहले कभी वो वैलिड हुआ करता था। तो इसीलिए इसी टाइप को एक्सप्लेन करने के लिए मुझे जरूरी था आपको एक्सप्लेन करना वॉइड अग्रीमेंट, इसलिए पहले मैंने वो एक्सप्लेन करा और फिर आपको ये एक्सप्लेन करा। देखो क्या होता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट में, पहले आपका कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है, बन जाता है, कॉन्ट्रैक्ट आपका बन चुका है, बट बाद में ऐसी कुछ घटना हुई जिसके वजह से अब परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं है, और क्योंकि अब परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं है, अब हम उसको कहते हैं एज अ वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। तो मैं चाहती हूँ आप आपके नोटबुक पे आ जाओ और नोटबुक पे आप लिखो point number 2। Point number 2 आप दोगे वॉइड कॉन्ट्रैक्ट, हेडिंग दोगे आप वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट, क्या आपने हेडिंग दे दिया? Okay, so what is a void contract? लिखो एक्सप्लेनेशन उसका एक सेंटेंस में। A contract, a contract which is valid when it is made, which is valid when it is made, but later on becomes void, but later on becomes void. और ब्रैकेट में लिख दो, void के वहां पे ब्रैकेट में, thus now it is not enforceable, thus now it is not enforceable, bracket close, thus now it is not enforceable, thus now it is not enforceable, is known as a void contract, is known as a void contract, is known as a void contract. और आज के सेशन का आखिरी टॉपिक, बस पांच मिनटों का समय, उसके बाद आज का सेशन खत्म हो जाएगा। It is relating to voidable contracts, voidable contracts, voidable contracts, voidable contracts. दो शब्दों का कॉम्बिनेशन है ये शब्द, voidable contracts, voidable contracts. ऐसा contract which is able to be void is known as a void contract. ऐसा contract which, sorry, ऐसा contract, my mistake, ऐसा contract which is able to be void is known as a voidable contract. Able to be void, able to be void is known as a voidable contract. A contract which is able to be void is known as a voidable contract. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसमें वन ऑफ द पार्टीज का कंसेंट फ्री नहीं होता है is known as a voidable contract. वापस से, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसमें वन ऑफ द पार्टीज का कंसेंट फ्री नहीं होता है is known as a voidable contract. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसमें वन ऑफ द पार्टीज का कंसेंट फ्री नहीं होता है is known as a voidable contract. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसमें वन ऑफ द पार्टीज का कंसेंट फ्री नहीं होता है is known as a voidable contract. और मैं आपको दो दिन से समझा रही हूँ कब पार्टी का कंसेंट फ्री नहीं होता, when it is caused by coercion, undue influence, fraud, misrepresentation and mistake. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जहां पे पार्टी का consent is being obtained by coercion, fraud, undue influence, misrepresentation और mistake is known as a voidable contract. तो मैंने इस चीज के ऑलरेडी आपको एग्जांपल्स दे दिए थे।
जैसे कि देखो से फॉर एग्जांपल कोअर्शन का मैंने एग्जांपल दिया था, नाना पाटेकर एंड आरके। यहाँ पे नाना पाटेकर ने, यहाँ पे नाना पाटेकर ने गन पॉइंट पे थ्रेटन किया आरके को 20 लाख का लोन देने के लिए, वो भी विदाउट एनी इंटरेस्ट। अब ऐसे केस में मजबूरी में आके, अपने मन से हाँ नहीं किया, बट मजबूरी में आके, जान की कीमत तो 20 लाख रुपए से तो कई गुना ज्यादा है ना, मजबूरी में आके आरके ने हाँ कह दिया। अब देखो आरके ने हाँ तो कह दिया, बट ये कॉन्ट्रैक्ट को कहा जाएगा as a voidable contract, voidable contract, voidable contract. मतलब यहाँ पर, यहाँ पर अगर आरके चाहे, अगर आरके चाहे वो क्या कर सकता है, वो कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड बना सकता है, कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड बना सकता है, एबल टू बी वॉइड। देखो नाम में लिखा, वो कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर सकता है, वॉइड बना सकता है। वॉइड बना सकता है मतलब अब क्या हो जाएगा, अगर कल जाके वो कोर्ट ऑफ लॉ में जाते हैं और कहते हैं हे जज साहब देखो आरके ने मुझे गन पॉइंट पे थ्रेट करके ये 20 लाख का लोन लिया है, वो भी 0% इंटरेस्ट पे, यहाँ पे मेरा कंसेंट फ्री नहीं है। उस केस में my dear friends the जज will give the decision in favour of RK और नाना पाटेकर को वो लोन का अमाउंट देना होगा, और अगर वो पैसे कुछ यूज किए हैं अलॉन्ग विथ इंटरेस्ट रिटर्न किया जाएगा टू आरके। देखो यहाँ पे क्या हुआ है, इनका कंसेंट फ्री नहीं है, ये कॉन्ट्रैक्ट होते हैं void able in nature, able to be void, able to be void. But देखो अगर आरके चुप रहते हैं, कोई भी एक्शन नहीं लेते हैं, तो वो कॉन्ट्रैक्ट रह जाएगा एज अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। तो देखो यहाँ पे एबिलिटी है, क्षमता है, this will depend upon the aggrieved party. Aggrieved party मैंने ऑलरेडी कहा था दुखी आत्मा, तो यहाँ पे दुखी आत्मा कौन है, आरके। अगर आरके चुप रहते हैं तो फिर ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड रहेगा, बट अगर आरके ने एक्शन लिया तो ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा एक वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। सिमिलरली मैंने आपको और एक एग्जांपल दिया था, एग्जांपल नंबर 2, जहाँ पे बूढ़े पिताजी <laughs> एंड द यंगेस्ट सन, और यंगेस्ट सन ने अपने पोजीशन का फायदा उठाते हुए पिताजी को मजबूर किया mentally and emotionally to enter into a contract and transfer his whole property in the name of his youngest son. पिताजी ने मजबूरी में आके हाँ तो कह दिया, बट उनका कंसेंट फ्री नहीं था, उनका consent was cause due to undue influence. इस केस में अगर पिताजी कोर्ट ऑफ लॉ में एक्शन लेते हैं, अगर पिताजी कोर्ट ऑफ लॉ में एक्शन लेते हैं और प्रूव करने के लिए कामयाब हो जाते हैं कि अनड्यू इन्फ्लुएंस में आके उन्होंने हाँ कहा है, तब ऐसे केस में ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा वॉइड, ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा वॉइड, ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा void. But अगर पिताजी कोई एक्शन नहीं लेते हैं, वो चुप रहते हैं, कोर्ट ऑफ लॉ का दरवाजा खटखटाते ही नहीं है, तो हम मानेंगे जैसे कि ये contract is a valid contract. तो देखो, कानून ने आपको हक दिया है, बट जिम्मेदारी आपकी है कि आप आपके हक के लिए खड़े हो और आप आपके हक के लिए झगड़ रहे हो। अगर आप चुप रहते हो तो कानून आपकी मदद नहीं कर सकता। सिमिलरली फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन में भी आलिया का कंसेंट फ्री नहीं है। अगर आलिया चाहे, she can sue Kapil for fraud और मिसरिप्रेजेंटेशन, और अगर स्यू किया जजमेंट होगा in favour of Alia and obviously she will get the damages. But अगर आलिया चुप रहती है, my dear friends, this contract will be considered to be a valid contract. तो ऐसा कोई contract which is able to be void, able to be void at the option of the aggrieved party, दुखी आत्मा के ऊपर ये अधिकार है कि वो अगर चाहे तो स्यू करे और अगर ना चाहे तो फिर उसके राइट्स ऐसे ही वेस्ट हो जाएंगे और कॉन्ट्रैक्ट वैलिड रहेगा। बट अगर अग्रीव पार्टी ने स्यू किया, ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाता है क्योंकि उसमें क्षमता है वॉइड होने की। इस कॉन्ट्रैक्ट का नाम है voidable contract, a contract which is able to be void. हाँ या ना? So this is the third and last classification. आ जाइए आपके नोटबुक पे और लिखिए पॉइंट नंबर 3, लिखिए voidable contracts, voidable contracts, voidable contracts, voidable contracts. A contract, लिखिए a contract, a contract which is able to be void, a contract which is able to be void at the option of the aggrieved party, at the option of the aggrieved party is known as a voidable contract, is known as a voidable contract, is known as a voidable contract, a contract which is able to be void at the option of the aggrieved party, only the aggrieved party obviously. दूसरी तो benefited party है, वो क्यों उसको void कराएगी, वो तो मजे में है ना, So it is voidable at the option of the aggrieved party is known as a voidable contract. ये तीन पॉइंट्स आखिरी में मैं बस रिवाइज करना चाहती हूँ, फिर आज के लिए हम इतना ही करेंगे। देखो, on the basis of validity contracts are divided into three parts, valid, void, voidable. वो कॉन्ट्रैक्ट जिसमें हर वो कोई चीज जो प्रेजेंट होनी चाहिए, अगर वो प्रेजेंट है तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को कहेंगे एज अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट जो पहले तो वैलिड था बट बाद में ऐसी कोई घटना हुई जिसके वजह से अब वो वॉइड हो चुका है, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को कहेंगे एज अ वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। और थर्ड टाइप जो है voidable contract, voidable, able to be void, ऐसा कोई contract which is able to be void at the option of the aggrieved party because his consent was not free is known as a voidable contract. अभी तक ये क्लासिफिकेशन खत्म नहीं हुआ है, बाकी का क्लासिफिकेशन हम करेंगे कल। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। और हाँ, अगर आपको मेरे ये लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, please do like my lectures and do comment in the comment box about how you are feeling about my lectures. कैसा होता है, मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है जब मैं आप लोगों के पॉजिटिव कमेंट्स पढ़ती हूँ। कैसा होता है, मुझे भी एक पुश की जरूरत होती है, पॉजिटिविटी की जरूरत होती है। यही चीजें होती है जो मुझे इंस्पायर करती है और अच्छे नोट्स बनाने के लिए, अपनी 100% इन लेक्चर्स में देने के लिए। तो please keep the love pouring in. आप लोगों ने हमेशा से मुझे बहुत ज्यादा प्यार दिया, ऐसे ही प्यार आ, अगर आप लोगों का बरकरार रहे तो फिर क्या बात है, हाँ या ना। So thank you very much, see you all tomorrow, bye bye, love you, stay blessed and stay inspired.